देवदासी एक एक मनरंजन और रूचक नाम जिसे सुनकर मन में ख्याल आता है कि ये कौन थे, कहां रेते थे और उनका काम क्या था नमस्कर दोस्तों मैं सुभस्त्री आज आपको देवदासी के बारे में बताऊंगी एक रूचक नाम जिसे भारत की मंदीर के दूआरा ही आकर्षन पेदा किया जाता था आए जानते हैं देवदेसी का मतलब एक लड़की को भगवान को दान कर देना मतलब की भगवान के नाम से मंदीर को दान कर देना छे सतब्दी में लगभग यह फ्रथा प्रारंप हुआ था यहां एक एसी प्रथा था जिसमें एक कम उमर की लड़की को भगवान और देब्दा के साथ बिबहा किया जाता था बिबहा के बाद वो लड़के मंदिर का देखवाल और सारे पुजा उपसना नियम के अंदर नुर्त्य संगित प्रदर्शन करती थी मुख्यत देब्दासियों ने पारंपारिक नुर्त्य कला जैसे की ओडिसी भारत नाट्यम आदिशास्त्रिय नुर्त्य मंदिर में प्रदर्शित करते थे यह नुर्त्य देब्दा के द्वारा संप्रुक्ते तु इसको बहुत सूब माना जाता था दखिण और पस्चिम भारत में यह प्रथा चलते आ रही थी इस समय समाज में इनका बहुत सनमान क्या जाता था अर्थनीती दूर्बर लोग ही अपने बेटी को देब्दासि होने के लिए दान कर देते थे देब्दासि होने के बाद एक लड़की अर्थभाव से दूर होके समरुज साली जीवन अतिवायत करती थी पर बाद में धनी गोष्ठी जैसे की राजा महाराजा ब्यापारी आदी धन का व्योदुर्व भार करके मंदिर के करमचारियों के सहायता से देब्दासियों को सारी रिक सूसन करने लगे धीरे धीरे देब्दासियों अत्याचारित होने लगे मुगल और ब्रिटिस लोग आने के बाद मंदिर के हालत खराब होने के सासाथ देब्दासियों की थीती भी खराब होने लगे मुख्यत अंधविश्वास के कारण से ही सब को धर्म मानकर भगवान नाम से अत्याचर किया जा रहा था भारत के सर्बोच न्याले के द्वारा नियम बनाकर इस प्रथा को बंद कर दिया गया है फिर भी भारत के कुछ जगा में आज भी यह प्रथा चिली आ रही है तुख जीवन होने के बाद भी देवदासियों ने अपना सास्त्रिय नुर्त्य और संगीत कला को उजवित करके रखा था मंदिर का स्मुख्या कशन ही देवदासियों थे राज्य के राजनेती अर्थाद गुपतजर संस्था में राजा महाराजा उनको नियोजित करते थे यह था देवदासियों के बास्तप जिवन सरले धन्यवाद